Hello friends, welcome back to my channel. मैं प्रीति। फ्रेंड्स, आज सर्दियों के उन फूलों के बारे में बात करेंगे जिनको आप छोटे से छोटे गमले में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, नंबर एक पर ये है क्लैंचो का प्लांट। ये देसी क्लैंचो है, इसके ऊपर रेड कलर के बहुत ही खूबसूरत फूल खिलते हैं जो का एक बार खिल जाते हैं तो काफ़ी दिनों तक खिले रहते हैं। ये प्लांट ऐसा प्लांट है जिसको आप बोतल में या किसी भी चीज़ में लगा दीजिए, ये बहुत ही आसानी से लग जाता है। नंबर दो पे फ्रेंड्स ये है गुलदाउदी का प्लांट। गुलदाउदी में भी बहुत सारे कलर होते हैं। फ्रेंड्स, नंबर एक, ये प्लांट आप कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को भी आप छोटे से गमले में लगा दीजिए तो इसके अंदर भी बहुत सारे फूल खिलते हैं। ये एक ही बार में ढेरों फूल देता है। ये देख ही सकते हो आप, मेरे प्लांट में बहुत ही सुंदर सुंदर से फूल खिले हुए हैं। ये मेरे पास ज़्यादा कलर नहीं है, कुछ कलर मैंने नीचे वाली अपनी बालकनी में रखा हुआ है, ये कलर ऊपर है तो इसको मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और थर्ड नंबर पे है ये वर्बीना का प्लांट। इसके अंदर पर्पल कलर के बहुत ही प्यारे से फूल खिलते हैं। ये प्लांट इस टाइम दोबारा फूल देने वाला है, एक बार ये फूल दे चुका है तो मैंने इसकी पिंचिंग कर दी थी। फ्रेंड्स, ये प्लांट भी एक ऐसा प्लांट है, इसको आप छोटे से गमले में लगा दीजिए, यह आसानी से लग भी जाता है। और आप पानी का जितना ख्याल रखोगे आपके फूलों वाले पौधे उतना ही अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। और ये है विंका का प्लांट चौथे नंबर पर। ये हाइब्रिड वाली विंका है। इसका ये देखिए बहुत ही प्यारा सा ये कलर है मेरे पास। ये प्लांट भी छोटे से गमले में बहुत ही आसानी से लग जाता है और सर्दियों में यह प्लांट बहुत अच्छे फूल देता है। अगर आप इसकी केयर करोगे तो यह प्लांट भी आपके बगीचे से सालों साल जाएगा नहीं। और इसमें सीड्स भी बनते हैं फ्रेंड। मेरे कुछ फ्रेंड ने कहा था हाइब्रिड वाले में सीड नहीं बनते हैं। ये देखिए एक मेरा सदाबहार का ये प्लांट है और इसमें देखिए कितने सारे सीड्स बने हुए हैं। ये देखिए आप इसमें देखिए तो आपको सीड्स काफ़ी सारे नज़र आएंगे। ये देखिए एक ये सीड्स, ये देखिए, ये मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ। ये फली पक गई है तो इसके अंदर से सीड्स निकल रहे हैं। मैं आपको नज़दीक से दिखाती हूँ इसके सीड्स कैसे होते हैं फ्रेंड।
ये देखिए, इसके ये छोटे छोटे से सीड्स होते हैं, ये देखिए। आप इन सीड्स को संभाल कर रख लीजिए और जितने चाहें आप उतने प्लांट बना सकते हैं। अभी हवाएँ चलेंगी तो ये सब सीड्स जो है बिखर जाएंगे, इनको आप संभाल के रख लीजिए और कई सारे प्लांट बना लीजिए। मैं इनको इसी गमले में डालती रहती हूँ। मेरे कई एक प्लांट बने हुए हैं फ्रेंड्स, जो मैंने विंका के बनाए हुए हैं। ये मेरा प्लांट काफ़ी पुराना है, जिसको मैं ख़रीद कर लाई थी, तीन से चार साल हो गए हैं। ये थोड़ा सा अब इस प्लांट की ये देखिए ऐसे टहनियाँ पीली पड़ गई हैं, वरना ये प्लांट मेरा फूल लगातार दे ही रहा था। इसको भी आप छोटे से छोटे गमले में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए पिटूनिया। पिटूनिया का भी फूलों से भरा हुआ पौधा होता है। इसको आप छोटे से छोटे गमले में लगा देंगे तो ये लग जाएगा। फ्रेंड्स, इसको मैंने छोटे से टब में लगाया हुआ है जो मेरी किचन से निकला था। और इसमें देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है। अभी मैंने एक वीडियो भी डाली थी जिस जिसमें मैंने इनको फर्टिलाइज़र दिया था, उसी फर्टिलाइज़र का असर ये देखिए इसके ऊपर। और इधर देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ मेरे प्लांट के ऊपर कितने सारे फूल खिले हुए हैं। ये फाइव और सिक्स नंबर पर मैं इन पिटूनिया के प्लांट को रखूँगी, जिनको आप छोटे से छोटे गमले में लगा देंगे तो ये भर भर के फूल देते हैं। इसको आप बास्केट में भी लगा सकते हैं। ये है जरबेरा का प्लांट। देखिए इसके अंदर बहुत बहुत ही प्यारे से फूल निकले हुए हैं येलो कलर के। और देखिए बेशुमार कलियां बनी हुई हैं इसके अंदर। ये देखिए लगातार ये प्लांट मेरा फ्लावरिंग कर रहा है। इन सब के ऊपर मैंने वही फर्टिलाइज़र दिया था जो मैंने अपनी वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको वीडियो फूलों की दिखाते दिखाते अपने मिर्चों का प्लांट भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मिर्चियों का प्लांट है और इसके ऊपर देखिए कितनी सारी मिर्चें लगी हुई हैं। ये देखिए, ये प्लांट भी मेरा काफ़ी पुराना प्लांट है। कुछ मिर्चें तो देखिए लाल हो गई हैं इसके अंदर, ये देखिए। और ये आप देखिए, ये प्लास्टिक के डिब्बे में लगा हुआ है प्लांट और मिर्चें देखिए इसके ऊपर भर भर कर आई हुई हैं। मेरे सब मिर्चों वाले प्लांट पे खूब सारी मिर्चें लगी हुई हैं। और नंबर आठ पे है ये डेंथस का प्लांट। ये देखिए इसके अंदर बहुत प्यारा सा फूल खिला हुआ है। ये देखिए मजेंटा कलर का। ये इसमें वाइट कलर भी आता है और इसमें और कौन सा कलर आता है ये तो मुझे नहीं पता। ये भी प्लांट आप छोटे से गमले में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। ये सर्दियों में बहुत ही शानदार फ्लावरिंग करता है प्लांट।
नंबर नौ पर ये है जाफरी का प्लांट फ्रेंड्स। ये देखिए इसके अंदर बहुत ही प्यारे से ये देखिए रेड कलर का और येलो मिक्स फूल खिला हुआ है। ये सर्दियों के बहुत ही खूबसूरत फूल देने वाले पौधे हैं। ये देखिए ये मैंने छोटे छोटे गमलों में ऐसे ही लगाए हुए हैं, ये देखिए। और इसी का ये देखिए येलो कलर है, ये बहुत बहुत ही प्यारा कलर है ये भी। और यह मैंने सब प्लास्टिक के गमलों में लगाए हुए हैं। ये देखिए छोटे छोटे गमलों में इनमें कलियां देखिए भर भर कर आई हुई हैं और फूल खूब सारे ये दे रहे हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स नंबर दस पर ये जाफरी का एक कलर ये है, इसके अंदर भी येलो कलर मिक्स है छोटा थोड़ा थोड़ा सा। और देखिए मैरून कलर बहुत ही प्यारा कलर है। ये सर्दियों में आलीशान तरीके से फूल खिलते हैं। अगर आप अपने बगीचे में इनको नहीं लाए तो फ्रेंड्स ज़रूर इन पौधों को आप अपने बगीचे में शामिल करिए। और ये फूल इस टाइम जो हैं बहुत ही प्यारे आपके बगीचे में लगेंगे। ये मेरे तुलसी जी का प्लांट जो मैंने रखा हुआ है इनको, और इनके बीच में ये देखिए मैंने आगे रखे हुए हैं दो, ये मेरे बत्तख हैं। और फ्रेंड्स जो मैंने इसके नीचे ये चबूतरा कह लीजिए जो तुलसी जी के लिए बनाया जाता है, यह मेरे बक्से के ढक्कन थे जो मैंने सब्जियां लगा रखी हैं इनके नीचे वाले पोर्शन में, तो इनको मैंने पेंट करके कुछ इस तरीके से अपने तुलसी जी के प्लांट के लिए बनाई है ये जगह। फ्रेंड्स चलते चलते मैं आपको अपने गुलाब का फूल भी दिखा देती हूँ। ये देखिए इसके अंदर बहुत ही प्यारे से फूल खिले हुए हैं, ये काफ़ी दिनों से खिले हुए हैं, ये देखिए। और फ्रेंड्स आज ये फूल खिला है सुबह, और इसके अंदर ये देखिए एक बहुत ही प्यारा सा, ये देखिए एक साइड पे क्रीम कलर धारी बनकर आई है, ये देखिए। इसकी भी मैंने वीडियो बनाई थी जो मैंने इसका फर्टिलाइज़र डाला था, और देखिए उस फर्टिलाइज़र का क्या असर है इसके ऊपर कि मेरे पिंक गुलाब के अंदर हल्की सी क्रीम कलर की भी ये पट्टी बनकर आई है। बहुत ही प्यारा फूल लग रहा है, आज सुबह सुबह ये खिला है। आप भी इस फूल को ज़रूर देखिए। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरा ये छोटा सा एक और।